नमस्कार, मैं रीमा आप सभी का स्वागत करती हूँ Jansandesh Times पर। शायद 2 अक्टूबर आपको याद होगा, क्यों याद होगा ना? अगर नहीं है तो हम बता देते हैं। जगत गुरु परमहंस आचार्य ने कहा था कि 2 अक्टूबर को दिन में 12 बजे भारत को अगर हिंदू राष्ट्र घोषित ना किए जाने पर वो जल समाधि ले लेंगे। जी हाँ, यही कहा था उन्होंने, लेकिन ऐसा कुछ होता हुआ नजर नहीं आ रहा। अयोध्या में तपस्वी छावनी में महंत जगतगुरु परमहंसाचार्य को हाउस अरेस्ट कर लिया गया है। परमहंसाचार्य ने भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित किए जाने की मांग की थी। उन्होंने ऐलान किया था कि यदि 2 अक्टूबर तक उनकी मांग पूरी नहीं हुई तो वो सरयू नदी में जल समाधि ले लेंगे। तपस्वी छावनी में पुलिस और महंत के समर्थकों का जमावड़ा है। महंत को सुबह भी पुलिस ने पहले पहर में सरयू का दर्शन कराया था। भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित किए जाने की मांग पूरी न होने पर परमहंसाचार्य बेहद नाराज हैं और वे अपनी जिद पर अड़े हैं। उन्होंने कहा कि वो हिंदू राष्ट्र से अपनी मांगों से धर्म व देश दोनों की रक्षा कर हिंदू समाज की स्थापना करना चाहते हैं, जो कि कुछ लोगों को पसंद नहीं आ रहा है। परमहंसाचार्य ने कहा, मैंने डिब्बे में सरयू जल मंगाया है, उसी में नाक डुबोकर प्राण दे दूंगा। उन्होंने ये भी कहा कि देश में गजवाए हिंद की साजिश चल रही है। साधु देश और धर्म के लिए जीता है। इससे पहले शुक्रवार की रात कमरे में घुसकर उन पर हमले की कोशिश का मामला सामने आया था। हालांकि शोर शराबा होने पर हमला करने आए दो युवकों को संत साधु ने दबोच लिया। एक युवक के पास से चाकू मिला है। पुलिस दोनों आरोपी से अयोध्या कोतवाली में पूछताछ कर रही है। पकड़े गए दोनों युवक परवेज और राहुल कुमार अयोध्या शहर के मोहल्ला मोतीबाग के बताए जा रहे हैं। जगतगुरु परमहंसाचार्य ने कहा कि आज 29 राज्यों के हिंदूवादी संगठनों के प्रतिनिधि धर्म संसद में शामिल हैं। 2 अक्टूबर को दिन में 12 बजे तक भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित किए जाने की मांग पूरी न होने पर जल समाधि ले लूंगा। फिलहाल उनकी दी हुई धमकी नाटकीय अंदाज में सिर्फ आधारहीन चेतावनी बनकर रह गई है। इन सभी बातों से जो माहौल खराब हो रहा है और सांप्रदायिकता के शोले भड़क रहे हैं, इन पर शासन और प्रशासन को लगाम लगाना जरूरी है। धार्मिक कट्टरता के सिपाही आधारहीन बात करके चले जाते हैं, लेकिन इसका जो दुष्प्रभाव जनता पे पड़ता है उसका अंदाजा है आपको? अपने शहर से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहे Jansandesh Times. हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।